Kanpur में जिला कारागार में विभिन्न अपराधों में बंद कैदी भी रेडियो जॉकी की भूमिका में नजर आएंगे। इसके लिए जल्द ही जेल में रेडियो स्टेशन का संचालन शुरू किया गया है। कैदियों को प्रोफेशनल रेडियो जॉकी ने बकायदा ट्रेनिंग देना शुरू भी कर दिया है। माना जा रहा है कि स्वतंत्रता दिवस के दिन से जेल में रेडियो की शुरुआत हो सकती है। जेल अधीक्षक बीडी पांडे का कहना है कि जेल के अंदर फ्रीक्वेंसी आधारित नहीं बल्कि वायर्ड रेडियो का संचालन किया जाएगा। उन्होंने बताया कि रेडियो के माध्यम से कैदियों का स्वस्थ मनोरंजन किया जाएगा। गीत-संगीत के साथ कैदियों के हित में चलने वाली शासकीय योजनाएं, पेरोल आदि से जुड़ी जानकारियां भी इसमें प्रसारित की जाएंगी। इसके अलावा कैदियों ने अगर कोई कविता या गीत लिखा है तो उसे भी जेल में चलने वाले रेडियो में सुनाया जाएगा। इसमें आरजे की भूमिका यहां बंद कैदी ही निभाएंगे। उन्होंने बताया कि कैदियों के जीवन स्तर में बदलाव के लिए रेडियो की स्थापना की जा रही है। इसके लिए सजायाफ्ता कैदियों की एक टीम बनाई जाएगी, जिनकी भाषा और लहजा दोनों अच्छा होगा। कैदियों के सकारात्मक ऊर्जा का संचार करने का लक्ष्य रखते हुए प्रत्येक बैरक में स्पीकर और सिस्टम लगाए गए हैं, जिससे कैदी प्रतिदिन सुबह और शाम रेडियो के माध्यम से स्वस्थ मनोरंजन प्राप्त कर सकेंगे। जेल अधीक्षक बीडी पांडे ने कहा कि इस पहल का उद्देश्य कैदियों की मानसिक स्थिति में सुधार करना है।
लिए तो हर आदमी बंदियों के स्वस्थ मनोरंजन के लिए रेडियो, दूरदर्शन, ये सब चीज़ें, टीवी, इनका सबका उपयोग होता है। और जो जेल रेडियो है उसके पीछे मकसद ये है कि इनका स्वस्थ मनोरंजन करने के साथ साथ जो जेल संबंधी सूचनाएं हैं, महत्वपूर्ण जानकारियां हैं, वो इनको दी जा सके और समय समय पर सरकार द्वारा जो इनके लिए कल्याणकारी योजनाएं लाई जाती हैं या इनकी समय पूर्व रिहाई के संबंध में जो नियम बनाए जाते हैं, पेरोल के संबंध में नियम हैं, इन सब चीज़ों की जानकारी उस कंट्रोल रूम के माध्यम से, रेडियो जॉकी के माध्यम से दी जा सके और इनके बीच के ही बंदी, जो बंदी ही रेडियो जॉकी बनेंगे और इसके लिए यहाँ शहर के जो प्रतिष्ठित आरजेस हैं उनसे संपर्क करके और इनको सिखाने का काम।